तो हेलो गाइस कैसे आप लोग तो स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में तो आज की जो ये वीडियो है ये होने वाली है वाइज ओवर क्योंकि हमारे माइक में थोड़ी सी प्रॉब्लम हा गिये जिसके हम स्चूट करें उसमें माइक का थोड़ा सा इशू आ रहा है तो आज मैं जा रहा हूँ मार्केट क्योंकि आज है धन्तेरस और वैसे सभी को धन्तेरस की बहुत बहुत सुपकामना है और जब तक ये वीडियो अप्लोड होजी होगी दो से तीन दिन मेरी खाल से उपर चले जाएगी और फिर भी हैपी धन्तेरस तो आज हम मार्केट ज जिन से खड़ी थी वहां पर क्यूंकि हमारे कार में कुछ बच्चों ने आग लगा दी थी फ्रंट साइड अब ऐसे आपको समझ मुनियागा तो जरा आप ये देख सकते तो यह हुआ कैसे कुछ बच्चे पठा के जला रहे थे और पतानी कैसे हुआ और गाड़ी में आग तक इनोंने पूरा समान नहीं लगा रहा था इनका कहना था कि अभी तक आपने यह जो पार्ट से फेंडर लाइन और बैटरी का कवर की आपने मंगवाये नहीं था पर कोटेशन में हमने पूरा लिखने दे रहा था कि हमें क्या चाहिए क्या नहीं और सबसे पहली बात मु वह आपको complete मंगवा लीजिए जितना भी charges होगा वह हम पे करेंगे क्योंकि हमें cash payment करना था हमारा जो insurance था एक्सपायर हो चुगा था और हम renew नहीं कर पाया थे कुछ problem के वज़े से तो अभी देख सकते हैं बाकी आप ये वीडियो देखिए इसमें आपको total समझ में आ जाएक कि हुआ कि तो यह रही हमारी कार और काफी ज्यादा डेमेज हो गया था कार में तो इन्हांने रिपैर तो कर दिया है और यह सामने साफ देख सकते हैं number plate और जो हमारा right side था पुरा जल चुका था जैसे कि आपने photos में देखी लिया होगा तो इससे पहले मैं service करवाता था कह जी राम में तो मैं काफी ज्यादा satisfied था इनकी service से इनकी staff से तो अभी मैं यहीं पर आता हूं और देख सकते हैं आप काफी ज्यादा बड़ा है service center तो guys आज आगे से हम गाड़ी के delivery लेने क्योंकि इसमें problem आगी थी जैसे कि आप सबको पता चली गया होगा पूरा यह पार्ट जल रखा था कुछ बच्चों ने गाड़ी में आग लगा दी थी तो देख सकते हैं अभी बाकी यह वाला पार्ट पूरा चेंज हुआ और अंदर भी काफी सारी चीज़े चेंज करी तो आज मैं delivery के लिए था तो यह देखो ज़रा हैं पर आज पर गाड़ी के अभी भी सारे समान नहीं आ रहे हैं मुझे नहीं पता कह रहा है कि हमने और अपने दिया नहीं होगा तो सारे डॉक्यमेंट्स वगरा दिखाए चैक किया हमें टाइम से सारे जितने भी पार्ट से सारे पार्ट के हमने डिमांड करी थी पर अभी तक यह आभी कह रहे हैं कि एक दिन और लगएगा समान आने में तो देखते हैं गाईस आज तो मु जल्दी इनसान से होती है तो अभी हम कुछ टाइम और वेट करेंगे ताकि गाड़ी जल्दी से ठीक हो जाए और हम निकलेंगे अपना गूमने तो फिलाल हम जा रहे हैं विकास नगर मार्केट और देखेंगे कि कैसा माहूल है आज यहां पर मुझे थोड़ा सा काम भी है तो चलते हैं तो अभी हम पहुंचने वाले में मार्केट और पदा चली रहा है वैसे काफी ज़्यादा भीड़ है बल्कि यहां पर फोर विलर अभी कोई अलाउड नहीं है पर पता नहीं कैसे यहां पर फोर विलर है क्योंकि जैसे आपने पीछे देखी लिया होगा पुल पर विलर को बिल्कुल अलाउड नहीं कर रहे हैं और काफी ज़्यादा भीड है मार्केट में तो हमें काम वैसे ज़्यादा है नहीं घर के लिए थोड़ा सा समान लेना है दिवाली के लिए बाकी शॉपिंग हम बाद में करेंगे तो अभी फटा-फट से यहां से काम निम हुआ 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 है तो घाइज हमारा काम हो गया है और मार्केट से हुए अभी कटना है दोसरी साइट क्योंकि इस तरह बहुत जादा भीड है मुझे थोड़ा सा और काम था पर मुझे लगता नहीं ऐसी भीड में मैं गाड़ी कहीं पर खड़ी कर वाँगा क्योंकि मुझे थोड़ा सा से निकलेगे तो यहां से आगे से लेना हमें राइटन क्योंकि इस रोड में मुझे उतनी ज्यादा भीड़ नहीं मिलेगी तो मैं यहां से जल्दी पहुंच पाऊंगा तो यहां से लेते हैं फटाबट से राइट और यह हम आगे हैं 28 फुटा रोड तो अगर आपको क्राफ्ट और पेंटिंग और गिफ्ट वगरा ऐसे सरी से लेके कुछ भी काम है यहां पे सारा काम हो जाता हैं तो यहां से आप अपना काम कर सकते हैं यहां पे लगबग सारा काम हो जाता हैं तो मैं लगबग यहीं आता ह जब भी मुझे craft और gift लेना होता है या फिर painting से related कुछ भी काम होता तो मैं यहीं पर आता हूँ क्योंकि यहां पर आपको सच में सारा सामान मिल जाएगा तो यह रही 28 फुटा रोड और यहां से हम निकलेंगे फटाव तो ठीक है गाइस व्लॉग को करते हैं अभी यहीं पर खतम अगली जो वीडियो होगी वह एकदम परफेक्ट मोटो व्लॉगिंग की आईगी जिसमें माइक वगेरा complete setup होगा अभी मैंने मायक सेट किया था इस वीडियो में तो पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है बारबार की मायक में तो फिल आल अभी करते हैं व्लॉग को हींे पर खतम और आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और अभी दिवाली का व्लॉग आने वाला है तो थोड़ा सा वेट करना और वीडियो को जाज़ जादा शेयर करना सब्सक्राइब करना और हमरे साथ ऐसी बनते रहना आप देख रहे हैं UK16 व्लॉग और बने रहना चैनल के साथ तब तक के लिए बाई बाई टाटा